आएकर भी होए विभिन बतलाओ को पुर्वातिश्य से कैलाज जोकानी नी विसार से व्यापारी को समझाया उन्होंने कहा कि अब लॉंग टम क्यापिटल गेन पर बारा दशम लोग पाच प्रतिशत टैक्स लगेगा तता इंडिक्सेशन का फायता नहीं मिलेगा शेयर बाजार के लिस्टेट शेयर्स पर भी होने वाले मुनाफिपर अगर बारा माँ से अधिक होल्डिंग है तो बारा दशम लोग पाच प्रतिशत टैक्स लगेगा और बारा माँ से कम पर बिस प्रतिशत ट्रैक्स कर दिया क्या है अब लिस्टेट प्रतिशत टैक्स का सरली करंकर अब दिग्रकाली और अलपावदी पुझी करत लाफ को बारा मेने और चौपीश मैने की होल्डिंग में बाट दिया अब लिस्टेट प्रतिपूतिया जिसपर एस्टी लगता है बारा माह या जादा लॉंग टम कहलाएग तथा बारा माह से कम होल्डी शौर्ट टम कहलाएगी बाकि सभी संपतिया सुना चांदी प्रॉपर्टी आधी 24 माह की होल्डिंग को लॉंग टम तथा उससे कम को शौर्ट टम पुझी कहलाएगी उन्होंने टीडियेस टीसेस और री असेस्मेंट में आए बदलाव पर भ लगीए कर निधारन की वर्ट किसे भी अतिरिक्त आय की जोटनी पर 50% प्रिणाटी लगीए जोगानी ने कहा कि सरच कराधान को सरल बनानी का उपार क्या-क्या है उन्होंने नई कर प्रणाली के करों के दरू के बारे में बताती वे कहा कि 70% कर दाता नई कर प्रणाली का लाब दे रहे हैं अनेवाने समय में पुरानी कर पुर्णाली खत्म कर दी जाएगी बजट में विद्वमंत्री ची ने कहा कि जल्दी नई संशुदीर प्रतिक्षिकर सहीता लाई जाएगी वह पुरानी आइकर आएट 191 की जगाले की जोगानी ने बताया कि विद्वमंत्र की बारे में भी विश्णु जानकारी थी मंच पर नाखपुर चिंबर की अधिक्षिर गोविन पसारी सचिव तरुन निर्वान कोशिया के कोशादक्षिर नितिन अलसी उपस्तित थे तथा कारिक्रम के विजय जैसवाल प्रदीप जाचू विवेक मुरारका वसंद पालिव नाथा भाई पटेल वेनु गुपाल अगरवाल गिरिश लिलाडिया कमलेश शह महेंडर कटारिया संजेब पांडे नितिश अगरवाल मोकेश अगरवाल सीएपेडी सतीचा महेश बंग देविन अगरवाल अंबर अगरवाल ललित करिमोरे उमाकान जाजू हर्षित अगर पानी तथा आंडिस सबासत उपस्तित थे मन संचालन सहसचेव विवेक मुरारका ने तथा आभार प्रदर्शन नितिन अलसी ने किया री असेस्मेंट कैसे होएंगे और लोगों को कैपिटल गेंड में जो आया है शेर बजार में कैपिटल गेंड में जो चैंज हुआ है कैपिटल लॉंग टम कैपिटल गेंड क्या होगा शॉट टम कैपिटल गेंड क्या होगा सब इस्तार से हमने बता है ये बजेट में चेंजेस आले हैं, जो बजेट में चेंजेस आये हैं, MSME से लेकिए, वो MSME को बढ़ावा देने के लिए, MSME को तकलीवे हैं, funds की तकलीवे में, shortages है, skilled worker की है, skilled manpower की है, इसे दूर करने के लिए बहुत अच्छे चेंजेस लाए हैं, जिसके हम प्रागत करते है लेकिन कुछ चेंजेस जो अफेक्षा की अनुरूप नहीं आया है, जो 43 pH है, जिसमें 45 दिन के अंदर पेमेंट देना होता है, MSME वालों को, उसके बारे में हम लोग बहुत आतूरता से रहा देख रहे थे कि इसके बारे में कुछ प्लाइफिकेशन आएखा, चेंजेस आएगे, इसे लिप्राल किया जाएगा, वो चेंजेस आये नहीं, हम लोग अप्रेक्षित कर रहे थे कि चेंजेस आएगी, इससे आज भी माइप्रो और पॉल, जो बिजनेसेस है, इंडस्टीज है, छोटे उद्योजब है, इनको का आटफोर चेबर और पॉल, इसे लिए बिजन कर रहे थे कि चेंजेस, इन बिसन दिएस के लिए, अभिशेग पांसी की रिपोर्ट,